फ्रेंड्स आप लोग कैसे हो? तो फ्रेंड्स देखिए, अगर आपने ration card के लिए न्यू अप्लाई किया था, न्यू फॉर्म आपने ऑनलाइन फिल किया था या ऑफलाइन फिल किया था, फिर आपका नाम ration card के लिस्ट में आया या नहीं, तो आप कैसे चेक करके देख सकते हो। तो फ्रेंड्स देखिए, न्यू लिस्ट जारी हो चुका है। तो आप इस वीडियो को देखिए, मैं जिस तरीके से प्रोसेस करता हूं उस तरीके से आप प्रोसेस करके आपका लिस्ट निकाल लीजिए। आप किसी भी स्टेट से हो सकते हो, तो कोई भी आप स्टेट से हो कोई भी दिक्कत नहीं है। आपका स्टेट से आप उस लिस्ट को निकल के आपका नाम चेक करके देखिए। तो कैसे क्या करना है सब कुछ इस वीडियो में डिस्कस करूंगा और आपको लाइव प्रूफ दिखाने वाला हूं। तो चैनल पे नया तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए ताकि फ्यूचर में जो भी वीडियो अपलोड करो उसका नोटिफिकेशन आपको मिलते रहे। तो फ्रेंड्स चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। फ्रेंड्स चेक करने के लिए आपको कोई भी एक ब्राउजर ओपन कर लेना है। तो ब्राउजर ओपन करके जो सर्च बार है आपको सिंपली टाइप कर देना है N F S A dot gov dot in. तो इस वेबसाइट का डायरेक्ट लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में भी मिल जाएगा, तो उसमें क्लिक करके डायरेक्ट आप इस वेबसाइट पे आ सकते हो। तो फ्रेंड्स देखिए, टाइप करने के बाद सर्च कर दीजिए। तो सर्च करने के बाद फ्रेंड्स आपको इस तरीके से शो हो जाएगा और इधर आप देख सकते हो नेशनल फूड सिक्योरिटी पोर्टल, यानी ये जो पोर्टल है इस पोर्टल से आप ration card रिलेटेड सब कुछ काम कर सकते हो। तो फ्रेंड्स देखिए, इसमें एक ऑप्शन दिया गया है ration card का, जो मैंने मार्क कर दिया। तो इसी ऑप्शन में आपको क्लिक कर देना है। तो जब आप इसमें क्लिक करेंगे तो क्लिक करते ही दो ऑप्शन इधर शो हो जाएगा। जो नीचे वाला ऑप्शन है ration card details on state portal, तो इस ऑप्शन में ही आपको क्लिक कर देना है। तो जब आप इसमें क्लिक करेंगे तो क्लिक करते ही आपको इस तरीके से शो हो जाएगा और इसमें इंडिया के सभी स्टेट इधर शो हो जाएगा, स्टेट एंड यूटीज सब कुछ इधर शो होगा। तो इसमें से आपको ढूंढ के निकालना है कि आपका स्टेट कौन सा है। तो फ्रेंड्स देखिए, मैं आपको वन बाय वन दिखाऊंगा। आप पहले वीडियो को सही से देख लीजिए, फिर जाके आपका स्टेट का कीजिए। अगर आप वीडियो छोड़ के ही जाएंगे तो शायद आपको प्रॉब्लम होने वाला है। तो फ्रेंड्स इसमें से जो भी एक स्टेट मैं चूज कर लेता हूं, तो चूज करने के बाद फिर आपको दिखाता हूं। तो फ्रेंड्स देखिए, झारखंड है, झारखंड को मैं चूज कर लेता हूं, फिर ओके कर देता हूं। तो ओके करने के बाद फ्रेंड्स इस टाइप से शो हो जाएगा। तो इसमें डिस्ट्रिक्ट का लिस्ट आएगा। तो आपका जो भी डिस्ट्रिक्ट है इधर से आपको डिस्ट्रिक्ट चूज कर लेना है। तो चूज करने के बाद फिर आपको इस तरीके से शो हो जाएगा और आपका ब्लॉक का लिस्ट आएगा। तो इसमें से देखिए फ्रेंड्स, इसमें आपका ब्लॉक चूज कर लीजिए। तो चूज करने के बाद फिर आपका जो गांव या वार्ड का लिस्ट आएगा। अगर आप टाउन में रहते हो तो वार्ड का लिस्ट शो होगा। अगर आप आ, मतलब विलेज में रहते हो तो आपका गांव का नाम इधर शो होगा। तो जिस हिसाब से होता है और जहां से आप हो उस हिसाब से आप इधर से सिलेक्ट कर लीजिए। तो सिलेक्ट करने के बाद फ्रेंड्स इस टाइप से शो हो जाएगा। ration card के साथ आपका नाम इधर शो होगा। तो फ्रेंड्स देखिए, इसमें जो पहले जिनका ration card था उनका भी नाम रहेगा और जो नया हुआ है उनका भी नाम रहेगा। तो आपको इधर से ढूंढ के निकालना है कि आपका नाम इधर है या नहीं। अगर आपने न्यू एप्लीकेशन किया था, ऑनलाइन हो या ऑफलाइन हो, तो आपको इधर से नाम ढूंढ के निकालना है। वन बाय वन आप देखिए आपका नाम है या नहीं। अगर है तो आपका लिस्ट में नाम आ चुका है, फिर आप ration card नंबर भी आपको मिलेगा, तो सब कुछ आपका काम हो जाएगा। अगर आपका नाम नहीं है तो आपको सप्लाई ऑफिस में जाके इसका मतलब आगे जो भी होगा मतलब उसका इंफॉर्मेशन आपको लेना होगा। तो फ्रेंड्स इस तरीके से आपका लिस्ट शो हो जाएगा। और जो आपका ration card नंबर है, इस नंबर पे जाके अगर आप क्लिक करेंगे तो आपका कितना फैमिली मेंबर्स कितना है मतलब इस ration card में, वो भी डिटेल्स इधर शो हो जाएगा। आप देख सकते हो मैंने क्लिक कर दिया और क्लिक करते ही इस तरीके से शो हो जाएगा। ये जो ration card है इसमें ओनली दो परसेंट का ही नाम है, आप देख सकते हो टू मेंबर्स का नाम है। तो इस हिसाब से आपका भी देख लीजिए कि कितना मेंबर्स का नाम आपका ration card में हुआ है। तो ये हो गया झारखंड का। तो फ्रेंड्स मैं आपको और एक स्टेट का दिखा देता हूं। तो इधर जो यूपी है, यूपी का दिखा देता हूं। तो इसमें जब क्लिक करेंगे तो क्लिक करते ही फ्रेंड्स इस टाइप से शो हो जाएगा और इसमें बहुत सारा डिटेल्स आपको शो हो जाएगा। और इसमें आपको एक ऑप्शन मिलेगा ration card आवेदन का स्थिति। तो इस ऑप्शन में आपको क्लिक करना है। तो क्लिक करने के बाद फ्रेंड्स आपको इस तरीके से शो हो जाएगा। तो फ्रेंड्स देखिए, जब आपने ऑनलाइन अप्लाई किया या ऑफलाइन अप्लाई किया उस टाइम आपको एक एक्नॉलेजमेंट नंबर दिया जाता है। तो उस एक्नॉलेजमेंट नंबर को आपको इधर एंटर कर देना है। एंटर करने के बाद फिर आपको नीचे कैप्चा, कैप्चा को एंटर कर देना है। कैप्चा एंटर करने के बाद नीचे आपको क्लिक कर देना है। तो क्लिक करने के बाद आपका जो मोबाइल नंबर है, मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी जाएगा, उस ओटीपी इधर एंटर कर देना है। एंटर करके आपका स्टेटस देख लेना है कि आपका जो एप्लीकेशन है वो अप्रूव हुआ है या नहीं हुआ है। अगर अप्रूव हो गया तो आपको ration card नंबर भी मिलेगा और उस ration card नंबर से आप राशन भी ले सकते हो। तो इस तरीके से आप यूपी का हो अगर तो आप चेक करके देख सकते हो। और फ्रेंड्स अगर आप आसाम से हो तो आसाम आप सिलेक्ट कर लीजिए। तो सिलेक्ट करने के बाद फ्रेंड्स इस तरीके से शो हो जाएगा। फिर आपको इधर कैप्चा एंटर कर देना है। कैप्चा एंटर करने के बाद फिर आपको वेरीफाई का ऑप्शन में क्लिक कर देना है। तो फ्रेंड्स इसमें आपका स्टेट ऑलरेडी सिलेक्ट रहेगा, डिस्ट्रिक्ट सिलेक्ट कीजिए और जो भी इधर डिटेल्स दिया गया है सब कुछ डिटेल्स आप इधर फिल कर लीजिए। फिल करने के बाद आप राइट साइड में देख सकते हो व्यू रिपोर्ट। तो व्यू रिपोर्ट्स में जाके आपको क्लिक कर देना है। तो क्लिक करने के बाद फ्रेंड्स आपको इस तरीके से शो हो जाएगा, यानी आपको लिस्ट शो हो जाएगा। तो इसमें से आपको ढूंढ के निकालना है कि आपका नाम किधर है। इसमें ओल्ड एंड न्यू दोनों ही ration card होल्डर के नाम रहेगा। तो आपको इधर से ढूंढ के निकालना है कि आपका नाम है या नहीं। तो इसमें आपको वन बाई वन निकालना है। अगर फर्स्ट पेज में नहीं रहता तो सेकंड पेज पे जाइए, थर्ड पेज पे जाइए, आपको ढूंढ के निकालना है। अगर निकल गया समझ लीजिए कि आपका ration card बन चुका है। तो फ्रेंड्स देखिए स्टेट वाइज थोड़ा अलग अलग रहता है, इस वजह से मैं आपको कहा कि आप वीडियो को फर्स्ट टू लास्ट तक देखिए। तो किसी किसी स्टेट में आप जो एक्नॉलेजमेंट नंबर देके आप ट्रैक करके देख सकते हो और किसी किसी स्टेट में डायरेक्ट लिस्ट शो होता है, उस हिसाब से ही आपको चेक करके देखना होता है। तो फ्रेंड्स इस वीडियो में इतना ही था। तो वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले। फिर मिलेंगे और एक न्यू वीडियो के साथ। Thank you.